दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Vivo Y81 mobile का Charging Port किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल दे। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। बैक कवर खोलने के बाद इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेच है सारे पेच खोल ले, एक भी पेच बाकी नहीं रहना चाहिए। पेच खोलने के बाद इसका ये कवर हटा दे। कवर हटाने के बाद इस चार्जिंग फ्लेक्स वाला जो स्ट्रिप है ये निकाल दे और एंटीना केबल का जो जैक है ये निकाल दे और इसका ये सब बोर्ड जो है ये मोबाइल के पैनल से निकाल दे। तो दोस्तों, ये इसका Charging Port है। इसको तब्दील करने के लिए आपको हीट गन और काविया की ज़रूरत होगी। तो आप इस तरह करें कि ये पूरा बोर्ड बाज़ार से ले ले और इसमें लगा ले। ये आपको बाज़ार में सस्ते मिल जाएगा। जितने पैसे आप किसी टेक्नीशियन को दोगे उससे सस्ते में आपको ये बोर्ड मिल जाएगा। इसमें चार्जिंग फ्लेक्स वाला जो जैक है वो लगा दे और एंटीना केबल का जैक लगा दे और इस पर वही कवर दोबारा रख दे। ये लाउड स्पीकर वाला ड्रम होता है, इसमें लाउड स्पीकर लगा होता है और इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों, इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे। दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर बिल्कुल सीधा रखकर इसको साइडों से थोड़ा सा जोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा। ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें सिम ट्रे डाल दें। तो दोस्तों, वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।